नमस्कार दोस्तों मैं गज्जू गाइड चलिए लेके चलता हूँ आपको उश्री कामखेड़ा बाला जी अगर आप राश्री राजमार्ग संख्या बारा या अभी जो वर्तमान में नामकरण हुआ है राश्री राजमार्ग संख्या बावन उस पर यात्रा कर रहे हैं तो कामखेड़ा बाला जी के दर्शना पाउश्य कर सकते हैं अतले राज से मात्र 15 किलो मेटर दूर है मनोर्थाना रोर पर या अगर मनोर्थाना साइट से आ रहे हैं तो मनोर्थाना से भी आप आ सकते हैं करीब आदे गंटे का रस्ता है राजगर से भी पहुँच मार्ग है श्रीकाम खेड़ाबालाजी के लिए तो करीब तीन या चार रास्ते हैं जहां से आप श्रीकाम खेड़ाबालाजी पहुंच सकते हैं रोल बिल्कुल अच्छे हैं और आप अगर वेक्टिकत साधन से जाना जा रहे हैं तो बहुती अच्छी बात है वरना मुख्य सडक मार्क तक राजस्तान रोलवेज की या मतिपिलेश रोलवेज की बसे अभी लेवल रहती हैं हमेशा भरे भरे खेट सरसों से लहलाहते खेट और शुद प्राकृतिक हवा का अनंद ले सकते हैं आप रास्ते में कामखेड़ा बाला जी पहुचने के पहले यह अद्बूद न जा रहे हैं आपका मन मोहलेंगे और जैसे ही आप कामखेड़ा बाला जी प्रवेश करते हैं तो यह आपको देखने को मिलेगा छोटी-छोटी दुकाने चारो तरफ और कामखेड़ा बाला जी मंदिर सामने आपको दिखाई दे रहा है प्रसाद, सामागरी, पुजन सामागरी वगेरा मंदिर के बाहर आप ले सकते हैं और मंदिर में दो प्रवेश द्वार है आप कहीं से भी प्रवेश कर सकते हैं यहां मद्धिप्रदेश, राजस्थान और देश-विदेश से पजारों लाखों श्रद्धालू पर वर्ष दर्शन करने आते हैं कामखेड़ा वाला जी की उतनी ही मानमिता है जितनी की श्री सालासर वाला जी या मेंदिपुर वाला जी की है आरोती में एक प्रसित तीर्थ सल है श्री कामखेड़ा वाला जी श्रद्धालू नव वर्ष शादी या नव विवाहित जोरों को दुकाने या कोई भी मन्नत पूरी होने पर श्री कामखेड़ा वाला जी जरूर आते हैं अरोस परोस से मीलों दूर पैदल भी चल कर लोग आते हैं माना जाता है कि वोग प्रेद का अगर साया किसी पे है तो वो भी यहां पे लाप राप्त कर सकते हैं उपचार का कामखेड़ा वाला जी सब की मनोगामना पोन करते हैं सब के कश्ट हरते हैं आगे वीडियो में मैं आपको अच्छे से श्री कामखेड़ा वाला जी के दर्शन कराऊंगा अजारों लाखों श्रद्धालू भरवर्ष यहां आते हैं तहरने के लिए श्री कामखेड़ा वाला जी सब्सक्राइब द्वारा समचाली ते एक बड़ी धर्शाला है मनोती के धागे यहां बंदे हुए हैं कोई भी छोटे मोटे कारेकम सगाई समारो बर्थडे आप यहां बाला जी के सानिदि में मना सकते हैं हवन कीर्टन वजन संधिया इत्यादी भी यहां आयोजित किये जाते हैं सामने आप एक कारेकम चलता हुआ देख रहे हैं पोर्तों का मंदिर के ऊपर वाले ब्राग में प्रवेश वर्जित है फोटोग्राफी भी वर्जित है लेकिन मैंने विशेश परमीशन लेकर यह वीडियो आपके लिए बनाया है और यह जो आप देख रहे हैं अखंड जोती जैसा कि मुझे पंडी जी ने बताएगी कुछ तो यहां पक्चिस साल से ज्यादा से लगातार जनली है और श्री कामखेडा बाला जी के दर्शन हर मंगलवार और शनिवार यहां शब्दालू का जबरदस्त ताता लगा रहता है मनोर्थाना, कांखेडा, अकलेरा, राजगर, प्यावरा, कुना और भी दूर-दूर से शब्दालू यहां आते हैं बाबा के दर्वार में अडजी लगाता है और जब मन्दते पूरी हो जाती है तो किसी ने किसी तरह से पिश्वर का शुक्रियादा करने यहां आते हैं यह अखनजी आप देख रहे हैं अब आप आराम से बाला जुमराज के दर्शनियां से कर सकते हैं यह हवन कुंड है मंदिर के पास में ही मंदिर फ्रांगन में ही जहां आप अगर बत्ती दूख बत्ती लगा सकते हैं नारियल हवन कर सकते हैं कांपेड़ा बाला जी मंदिर ड्रस्ट द्वारा संचालित यह प्रसाद बंडार आप चाहें तो प्रसाद बाहर से लाकर भी वरवान को चड़ा सकते हैं और चाहें तो भोग लगावा प्रसाद घी के लड़ू गी से बने हुए देशन के लड़ू यहां से प्राप्त कर स सकते हैं बाहर छोटे-छोटे ठेले जहां से आप कुछ खरीदारी कर सकते हैं बच्चों के लिए अपने खुट के लिए प्रसाद और हवंसा मागरी इत्यादी यहां प्राप्त कर सकते हैं और श्रीकाम खेड़ा बाला जी मंदिर के पास में ही एक भव ये श्रीराम मंदि का निर्मान अभी चल रहा है जो आप वीडियो में देख रहे हैं संग मरमर से इसे बनाया जा रहा है और देखने में लगता है कि यह अधुत मंदिर जल्दी ही बनके फूर्ण होने वाला है इसकी नकाशी कलाकारी देखते ही बनती है जब बनकर यह तैयार हो जाएगा तो मोडर्न आर्पिटेक्चर का और इंदू संस्कृति का एक अद्बुत संगम आपको देखने को मिलेगा अभी प्रांट प्रतिष्ठा नहीं की गई है किसी मुर्तिगिया आपर राम लक्ष्मन और मतसिता की प्रतिमा यहां लगाई जाएगी यह देखिया कलाकारी बारी की कारी गरी संगमरमर के उपर नकाशी जो की गई है आप अंदाजा लगा सकते हैं कि बनने के बाद कितना भवगे और कितना खुबसूरत यह मंदिर बनने वाला है अभी कारी प्रक्ति पर थे और उम्मीद है जल्दी ही यह कारी पूर्ण हो जाएगा अगर आप यहां बहार से आ रहे हैं तो बोजन बनाने की ठहरने की यहां रुपने की बजन कीर्टन करने की अच्छी व्यवस्ता है रुपने के लिए मंदिर ट्रस द्वारा संचली के एक बहुत बड़ी तर्म शाला है और बोजन वगेरा बनाने के लिए आसपास काफी शेड़ेड जगें है छोटा मार्केट है पास में जहां से आप अपनी जरूत की चीज़ें खरीज सकते हैं आटा दाल या निबोजन सामगरी यह देखिए जो बनने के बाद में पव्यमंदिर नजर आ रहा है आपको श्रद्दालू यहां हजारों किलोमेटर दूर सा आते हैं मत्यप्रदेश, MP39, MP08, RJ20, RJ17 और यह ट्रस्टीगंड संपर्क सूत्र अगर आप यहां आना चाहें तो जानकर इन नमबरों पर ताप्त कर सकते हैं यह जो है दर्मचला अब दिख रही है बहुत जादा व्यवस्थित नहीं है लेकिन सुविधा, पानी, खाना बनाने के बरतन, इलहन, गद्दे, रजाई, यह सब यहां पर उपलब्द है छोटा मोटा सगाई सामारों यहां पर संपन किया जा सकता है दो मंजिला इमारत है, काफी बड़ी बनी हुई है, चारों और कमरें और बीच में एक बड़ा गाडन है तो यह मैंने आपको श्रीकाम केड़ा बालाजी बंदिर के धर्शन कराए उमीद है बालाजी महराज आप सभी पर प्रपा बनाए रखेंगे धन्यवाद